नमस्कार साथियों, आप सभी का स्वागत है JK ITI MANTRA के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में। आज की इस वीडियो में हम DRDO CEPTAM 10 के लिए REASONING के 10 इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज लेकर उपस्थित हुए हैं, जो बार-बार परीक्षाओं में पूछे जा चुके हैं। REASONING के क्वेश्चन किस प्रकार से आते हैं वो इस वीडियो में हम बताने वाले हैं कि आपके एग्जाम में किस प्रकार से REASONING के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। वेन डायग्राम का एक क्वेश्चन जरूर आएगा, उसी के अकॉर्डिंग हमने ये 10 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन तैयार किए हैं। लास्ट तक जरूर देखिए और चैनल पर पहली बार विजिट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हम आपके लिए इंपॉर्टेंट वीडियोज, इसी प्रकार की वीडियोज इस चैनल पर प्रोवाइड करवाते रहते हैं। तो REASONING के 10 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं, हम एक्सप्लेन भी करेंगे कि किस प्रकार से आंसर आया है और आपको किस प्रकार से एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। वैसे तो इसका मेन जो सिलेबस है वो टेक्निकल है। टेक्निकल के आपके 80 क्वेश्चन आएंगे और नॉन टेक के 40 क्वेश्चन आएंगे, उनमें 10 क्वेश्चन REASONING के हो सकते हैं, 10 से कम या फिर अधिक हो सकते हैं, लेकिन एवरेज माने तो आपकी नॉन टेक के 4 जो टॉपिक है, general English, reasoning, general awareness और मैथ, चारों में से यदि 40 क्वेश्चन करें तो 10 क्वेश्चन प्रत्येक टॉपिक से लिए जा सकते हैं। इसलिए हमने 10 क्वेश्चन इसमें तैयार किए कि किस प्रकार से आपको पूछ सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को ज़्यादा शेयर करें जिससे अच्छा रिस्पांस मिले और हम आपके लिए इसी प्रकार की वीडियोज लेकर उपस्थित होते रहें। यदि आपने जनरल अवेयरनेस के 2 पार्ट नहीं देखे हैं तो आप हमारी DRDO CEPTAM 10 की प्लेलिस्ट में जाकर जनरल अवेयरनेस के क्वेश्चन देख सकते हैं। साथ में इंग्लिश के भी हमने एमसीक्यूज प्रोवाइड करवा रखे हैं, आप उन्हें जाकर ज़रूर चेक किए। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। जो आपके सामने पहला क्वेश्चन है, इस प्रकार से एक क्वेश्चन आपको एग्जाम में ज़रूर देखने को मिलेगा। ये है आपके डाइस वाले, यानी कि जो पासा होता है उस टॉपिक से किस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। हमने एसएससी इस प्रकार से इंपॉर्टेंट जो रेलवे और एग्जाम होते हैं जिनमें REASONING को शामिल किया जाता है, उसके अकॉर्डिंग हमने पिछले वर्ष जितने क्वेश्चन पूछे गए थे, जिस प्रकार से पूछे गए थे, उसके अकॉर्डिंग ये वीडियो तैयार किया है। आपको क्वेश्चन पूछा है, नीचे एक पासे के 4 प्रारूपों को दर्शाया है, इस पासे में अंक 2 के विपरीत फलक का कौन सा अंक होगा। तो आपको 2 के ऑपोजिट साइड कौन सा होगा वो पहचान करना है। तो सबसे पहले आपको ये वाला देखना है। ये आपका एक तरीके से प्रश्न वाला पासा होता है, जो पहली आकृति होती है उसमें। तो आपको इसमें 2 दिखाई दे रहा है और 2 इसमें है और 2 इसमें, यानी कि हमें तीसरे की आवश्यकता नहीं है। आप देख सकते हैं 2 किसमें है, पहले तो वो चेक कर लीजिए। 2 आपके 3 में है, ऑप्शन इसमें आपके 2 नहीं है।
अब दो की जो संगत जो आपके अंक है, यानी कि दो के साथ कौन से अंक है, तीन और चार, तो आपको देखना है तीन और चार किसमें है। इसमें तीन है लेकिन चार नहीं है, तो ये आपका आंसर नहीं होगा। इसमें चार है लेकिन तीन नहीं है, तो ये भी नहीं होगा। अब आप ऑप्शन नंबर सी को देखिए, यानी कि तीसरे डायग्राम को देखिए, इसमें तीन और चार दोनों दे रखे हैं, इसमें दो है और इसमें पाँच है, यानी कि दो का जो विपरीत फलक होगा वो पाँच होगा। ऑप्शन नंबर सी की तरफ आप जाएंगे। एक बार दोबारा देख लीजिए, मैं इसे रिकॉल कर देता हूँ किस प्रकार से आपको पूछा जाएगा। आपको क्वेश्चन पूछा है कि दो का विपरीत कौन सा है, तो जब हम दो के विपरीत की बात करते हैं तो हम पहले डायग्राम को देखते हैं। इसमें दो, तीन और चार, ये तीन अंक दे रखे हैं। आपको देखना है तीन और चार, यानी कि दो के जो संगत दोस्त हैं, दो के दो संगत अंक है, उन्हें देखिए। तीन और चार हैं, तीन और चार और किस डायग्राम में दिखाई दे रहे हैं, तो आपको तीसरे वाले में तीन और चार दिखाई दे रहे हैं। दो का ऑपोजिट आपका पाँच होगा। इस प्रकार से आप क्वेश्चन को इजीली कर पाएंगे। इसमें आपको बीस सेकंड से ऊपर का टाइम नहीं, नहीं लगेगा। यदि आप क्वेश्चन को आराम से पढ़ते हैं तो आप इजीली तीस सेकंड में आंसर दे सकते हैं। दूसरे क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। दूसरा जो आपका क्वेश्चन है उसमें है कौन सा उत्तर आकृति में प्रश्न आकृति के विशिष्ट तत्व को विद्यमान है। तो आपको यहाँ कोई सिंपल ट्रिक यूज नहीं करनी है, बस आपको दिमाग का खेल है। इसमें जो डायग्राम दे रखे हैं वही आपको इनमें से कौन सी में दिखाई दे रहे हैं, इस प्रकार से आंसर सेलेक्ट करना है। तो आप पहले दो को पकड़िए, यानी कि एरो और सर्किल को आप जब पकड़ेंगे तो एरो और सर्किल इसमें भी है, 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 यानी कि चारों में एरो और सर्किल दे रखा है। अब आप हार्ट को पकड़िए, हार्ट किसमें है, इसमें हार्ट दे रखा है, इसमें दे रखा है, इसमें दे रखा है, लेकिन इसमें आपके हार्ट नहीं है, तो आपका ये आंसर होगा नहीं। अब आपके सामने तीन ऑप्शन बचते हैं, तीन में से देखना है आपको मल्टीप्लाई वाला और एड वाला किसमें है, तो इसमें मल्टीप्लाई एड नहीं है, ये भी नहीं होगा। इन दोनों में आपके हैं, बी और सी में से आपका एक आंसर होगा। तीन लाइन देखिए, ये वाली तीन लाइन है किसमें है, तो इसमें तीन लाइन है, यानी कि आपका ऑप्शन नंबर सी सही आंसर होगा। आपको देखना है कि प्रश्न आकृति और उत्तर आकृति में सेम किसमें आपको ये शेप्स दे रखे हैं, तो आप देखते हैं तो प्रश्न आकृति में जो शेप है वो सारे के सारे आपको ऑप्शन नंबर सी में मिल जाते हैं, तो आपका सी नंबर आंसर राइट होगा। नेक्स्ट आप क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। तीसरा क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन सा वेन डायग्राम, तो यहाँ आपको ध्यान रखना है वेन डायग्राम आपको एग्जाम में जरूर पूछा जाएगा। इसके हमने तीन क्वेश्चन इस वीडियो में शामिल किए हैं। गाजर, भोजन और सब्जी, तो आप देख सकते हैं गाजर, भोजन और सब्जी एक ही होते हैं। भोजन के अंतर्गत सब्जी आती है और सब्जी के अंतर्गत आपको देखना है। ये आपको यहाँ वेन डायग्राम का जब भी आंसर देते हैं तो आपको कैटेगरी देखनी है। तो आप देखते हैं कि भोजन एक कैटेगरी है जिसके अंतर्गत सब्जी आती है और सब्जी के अंतर्गत गाजर आती है, तो इस प्रकार का आपका डायग्राम बनेगा। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर है। मान लीजिए यहाँ आपको ऑप्शन दे कि गाजर, मूली और तीसरा ऑप्शन दे दी आपको पेन। तो आपको पता है गाजर और मूली तो सब्जी की कैटेगरी में आते हैं, लेकिन पेन एक अलग कैटेगरी है, तब आपको इस प्रकार के ऑप्शन की तरफ जाना होता है। तो इसके हम तीन क्वेश्चन लेकर आए हैं, आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। तीनों क्वेश्चन को देखते हैं। यहाँ आपका चौथा क्वेश्चन है, वो वैसे तो मैथ का क्वेश्चन है, लेकिन जनरल REASONING के क्वेश्चन में इस प्रकार की आपको देखने को मिल सकते हैं। क्वेश्चन आप देख सकते हैं, एक 18 सेंटीमीटर का आपको ठोस घन दे रखा है, यदि तीन सेमी के छोटे छोटे घन बनाई जाए तो कुल कितने घन बनेंगे। तो आप देख सकते हैं एक घन है, घन इस प्रकार से होती है जिसकी तीनों भुजाएं समान होती है। ये आपको मैं बना के दिखा देता हूँ। ये है घन, ये आपका घन है, ये आप देख सकते हैं इस प्रकार से घन बनाया जाता है। यहाँ हमने आपके सामने घन बना दिया है। इस प्रकार से घन बना होता है जिसकी लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई तीनों बराबर है। तो ये आपको दे रखा है 18 सेंटीमीटर है, लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई आपको दे रखी है 18 सेंटीमीटर है, ये आपको दे रखी है 18 सेंटीमीटर। तो आपको पता होना चाहिए कि ठोस घन होता है, जब उसे बदलते हैं छोटे घनों में तो आपको एक सिंपल सा ट्रिक फॉर्मूला आप सभी को पता होगा, आपने टेंथ में पढ़ रखा है, मैं इसके लिए ट्रिक बता रहा हूँ। जब आपको बड़े की जब भुजा दे और छोटे की भी भुजा दे तो आपको ये करना है कि बड़े वाली भुजा का क्यूब कर दीजिए, यानी कि तीन बार गुणा कर दीजिए, नीचे आपको छोटे वाले की तीन बार गुणा करनी है। ये तो आयतन का फॉर्मूला होता है, ए क्यूब बड़े वाले का सेंटीमीटर में आपको करना है, भुजा क्यूब बटे छोटे वाले का। जब आप इसे कट करते हैं तो ये छः आ गया, ये भी छः आ गया और ये भी छः आ गया। जब आप छः का क्यूब करते हैं तो आपके सामने आता है 216 सेंटीमीटर क्यूब। तो ये आपका आंसर होगा। यदि आप में सिंपल ट्रिक की बात करें तो बड़े वाले की सेंटीमीटर में जो भुजा दे रखी है उसे तीन बार मल्टीप्लाई करके छोटे वाले की भुजा को तीन बार मल्टीप्लाई करके दोनों में भाग करना है। इस प्रकार से आप करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा। ये सिंपल क्वेश्चन होते हैं, इसमें कोई लंबा फॉर्मूला यूज करने की आवश्यकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं, नीचे दी गई श्रृंखला में अगली संख्या क्या होगी। तो इस क्वेश्चन को देखकर आप क्या करेंगे, बड़ा क्वेश्चन है छोड़कर चले जाएंगे और आपके एक नंबर कम हो जाएंगे। यदि कोई कॉम्पिटिटर आप में से ज़्यादा एक अंक ले आता है तो उसका सिलेक्शन होने की संभावना है। तो इस प्रकार के क्वेश्चन को देखकर आपको छोड़ना नहीं है, क्वेश्चन की कॉन्सेप्ट क्या है उसे समझना है। तो यहाँ आप देखते हैं तो इसमें क्या लिखा हुआ है, ये आपकी पूरी संख्या है और जब अगली संख्या लिखी है तो आप देख सकते हैं, मैं एक बार हटा देता हूँ, ये अगली वाली संख्या में क्या किया है, पाँच को हटा दिया, सेम लिखा है लेकिन पाँच को नहीं लिखा।
संख्या शुरू की है एट नाइन से, एट नाइन से लेकर सेवन तक लिखा है, लेकिन ये आगे वाली संख्या है वो नहीं लिखी। फिर जो आगे स्टेप फॉलो किया उसमें क्या किया है, एट तो लिखा है लेकिन लास्ट वाला सेवन नहीं लिखा, थ्री के बाद सेवन है वो सेवन नहीं लिखा, और उसमें क्या किया आगे फिर यहाँ फॉलो किया तब एट को आगे से हटा दिया, ये नाइन से शुरू की है। तो आपको यहाँ क्वेश्चन की जगह कौन सी संख्या आएगी वो बतानी है। तो क्वेश्चन की जगह कौन सी संख्या आएगी आप इजीली बता पाएंगे। अब आपको यहाँ एट को गायब किया, आपको पीछे वाली संख्या थ्री को गायब करनी है, यानी कि नाइन से आपको शुरू करनी है लेकिन लास्ट वाले नहीं लिखनी। तो नाइन की शुरू ऑप्शन नंबर डी में हो रही है और लास्ट वाला नहीं लिखा है हमने, तो ऑप्शन नंबर डी इसका आंसर रहेगा। आप इसे समझ गए होंगे। नेक्स्ट जो आपके पास क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा वेन डायग्राम आम फल और सब्जी के बीच के संपर्क को सबसे अच्छी तरह दर्शाता है? तो यदि हम बात करें आम एक फल है, तो फल एक कैटेगरी है जिसके अंतर्गत आम आता है, लेकिन सब्जियां एक अलग कैटेगरी होती है। तो आप इस प्रकार से दिखा सकते हैं, ऑप्शन नंबर बी में इस प्रकार से दिखाया है कि ये फल है जिसके अंतर्गत आम आता है लेकिन सब्जी थोड़ी अलग होती है। तो आप वेन डायग्राम के कॉन्सेप्ट को समझ गए होंगे। आगे एक और क्वेश्चन आएगा जिसमें आप वेन डायग्राम को खुद करने वाले हैं। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है उसमें कहा है यदि किसी महीने का दसवां दिन सैटरडे यानी कि शनिवार है तो उस महीने का सत्ताईसवां दिन क्या होगा। तो मैं आपको बता दूं, जब दसवां दिन आपको दे रखा है कि सैटरडे है, सैटरडे आपको दे रखा है, दसवां दिन है, तो आप उसमें सात और ऐड कीजिए। जब सत्रहवां दिन होगा तो आपकी कौन सा दिन होगा, फिर से सैटरडे होगा। फिर आप और सात ऐड करते हैं तो चौबीसवां दिन कौन सा होगा, चौबीसवां दिन भी आप कहेंगे सैटरडे होगा। एक महीने की बात की जा रही है, आप इस प्रकार से इजीली कर सकते हैं। आपको पूछा है सत्ताईसवां दिन, आपने चौबीस तक निकाल दिए हैं। जब आप चौबीस में तीन ऐड करते हैं यानी कि सैटरडे में तीन दिन और आगे बढ़ाते हैं तो पच्चीसवां दिन आपका संडे होगा, छब्बीसवां दिन मंडे होगा और सत्ताईसवां दिन आप ट्यूजडे यानी कि मंगलवार की तरफ जाएंगे। ऑप्शन नंबर बी है। इजी क्वेश्चन है, आपको कोई कॉन्सेप्ट कोई फॉर्मूला याद करने की आवश्यकता है नहीं। अब जब हम अगले क्वेश्चन की बात कर लेते हैं तो आपका अगला क्वेश्चन है, यदि ओल बराबर पच्चीस है, नाव बराबर बावन है, तो आपको नन को बताना है क्या आएगा। तो हम इस प्रकार के क्वेश्चन को करने के लिए एक कॉन्सेप्ट यूज करेंगे। आपको ध्यान रखना है ओल, ओल में ए कितने नंबर पर आता है तो आप कहेंगे एक नंबर पर, एल आता है आपके बारह नंबर पर, एल आता है फिर बारह नंबर पर। आप इनको ऐड करते हैं बारह और बारह चौबीस और एक पच्चीस, यानी कि ये आपको ऐड करने का कॉन्सेप्ट है। जब आप नाव का इसी प्रकार से करेंगे तो एन आता है आपके एन आता है आपके चौदह नंबर पर, ओ आता है आपके पंद्रह नंबर पर और डब्ल्यू आता है आपके तेईस नंबर पर। आप इन तीनों को ऐड कर लीजिए तो आपके बावन आएगा। यानी कि इन्होंने इंग्लिश के क्वेश्चन जो लेटर है उनके नंबर किए और नंबर को ऐड कर दिया है। तो हम यही कॉन्सेप्ट यूज करने वाले हैं इस नन में। एक बार मैं आपके सामने से ये हटा देता हूँ। नन का हम यही कॉन्सेप्ट करेंगे तो आप देख सकते हैं कौन सा आंसर आएगा, आप इजीली जल्दी से कर पाएंगे। तो हम यहाँ लिख देते हैं none, N O N E, none लिख दिया। इसमें एन आपके कितने नंबर पर आता है तो आप कहेंगे चौदह नंबर पर। ओ की बात करें तो ओ लिखेंगे आप पंद्रह नंबर पर, एन फिर से चौदह नंबर पर और ई आप सभी को पता है पाँच नंबर पर। अब आपको करना है ऐड, तो ईजिली ऐड कर पाएंगे। पंद्रह और पाँच बीस और ये आएंगे अट्ठाईस, यानी कि बीस और अट्ठाईस होते हैं आपके फोर्टी एट, यानी कि आप ऑप्शन नंबर बी की तरफ जाएंगे। इसमें भी कॉन्सेप्ट आपका क्लियर हो गया होगा। यदि इस प्रकार के क्वेश्चन आएंगे तो आप इजीली कर पाएंगे, मेरा विश्वास है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, नीचे दी गई प्रश्न का सही वेन आरेख बनाइए। तो वेन आरेख आप बना सकते हैं, मैंने दो क्वेश्चन करवा दिए हैं, तीसरा आप देख सकते हैं। घोड़ा बंदर, घोड़ा बंदर और बाघ आपके सामने हैं, तीनों ही जानवर हैं लेकिन अलग-अलग है। बाघ अलग है, बंदर अलग है, घोड़ा अलग है। तो जानवर है, आप तीनों की एक इस प्रकार से कर देंगे, तीन अलग-अलग सर्किल बनाएंगे। ऑप्शन नंबर बी के अंतर्गत आपको ये करना है। और आज का जो लास्ट क्वेश्चन है वो है, नीचे दी गई श्रृंखला में प्रश्न चिन्ह के स्थान पर कौन सी संख्या आएगी। तो इस प्रकार के क्वेश्चन को आप इजीली कर पाएंगे, कोई लंबा कॉन्सेप्ट नहीं है। यहाँ आप देखते हैं तो तीन में कितने ऐड किए हैं, तो आप कहेंगे तीन में दो ऐड किए तो आपके पाँच आई, फिर एक ऐड किया, फिर आपके छः ऐड किए, फिर आपके फिर ऐड किया ही नहीं। तो आपको ये कॉन्सेप्ट ही समझ नहीं आ रहा है कि किस किया है। तो इसके लिए आपको एक नया कॉन्सेप्ट लगाना है। तीन को जब दो से मल्टीप्लाई की है तो छः आ गया, छः को फिर दो से मल्टीप्लाई की है तो बारह आ गया, बारह को फिर दो से मल्टीप्लाई की है चौबीस आ गया। इस प्रकार से यानी कि आप कह रहे हैं कि एक छोड़ के एक यदि हम करते हैं तो ये हमारी दो से मल्टीप्लाई हो रही है। फिर हम यही कॉन्सेप्ट यहाँ लगाते हैं तो पाँच में सात ऐड करते हैं जब हम तो बारह आते हैं। बारह में कितने ऐड, बारह में सात ऐड करेंगे तो आपके उन्नीस आएंगे और उन्नीस में आप जब सात ऐड करेंगे तो छब्बीस आएंगे। तो आप कह सकते हैं यहाँ उन्नीस आएगा। तो ऑप्शन नंबर आपका ए ही राइट आंसर है कि यहाँ उन्नीस आएगा। इस प्रकार से आप REASONING के क्वेश्चन को इजीली सॉल्व कर सकते हैं। मैंने आपके इस वीडियो के माध्यम से बताया है कि आपके DRDO EXAM में किस प्रकार से REASONING के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। जनरल अवेयरनेस के दो पार्ट अपलोड हो चुके हैं, आप इनको ज़रूर देखिए। जनरल अवेयरनेस की हमने लगभग सत्तर क्वेश्चन आपको दोनों या तीनों वीडियो के माध्यम से करवा रखे हैं। आप DRDO CEPTAM 10 के नाम से जो प्लेलिस्ट बनी है उसे जाकर चेक कीजिए। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब और वीडियो को शेयर कीजिए जिससे अच्छा रिस्पांस मिले और हम आपके लिए रेगुलर वीडियोज बनाकर लेकर आएँ।